नमस्कार, जोहार, सत श्री अकाल, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का ग्रांड वेलकम है। साथियों, आज बात करेंगे हम लोग हेमंत कैबिनेट की जो है ना फिर से बैठक हो रही है। हेमंत कैबिनेट की फिर से बैठक हो रही है। पिछला बैठक काफी निराशाजनक रहा था, हम लोगों ने बात करी थी, लेकिन कहते हैं ना कि उम्मीदों पे दुनिया टिकी है, उम्मीद नहीं तोड़ना है, आस नहीं तोड़ना है, है ना, हमें हमेशा पॉजिटिव सोचना है। अभी आचार संहिता लागू नहीं हुई है, सरकार ने फिर से प्रयास किया है बीच में कैबिनेट कर लिया जाए, तो आने वाला जो कैबिनेट है वो कब है, इस कैबिनेट में क्या अब फिर से आप सभी को लग रहा है कि जे कि JTET पर निर्णय लिया जाएगा, जेट पर निर्णय लिया जाएगा, Jssc cgl पर निर्णय लिया जाएगा, इस मुद्दे पर हम लोग बात करेंगे। तो jharkhand cabinet की अहम विशेष बैठक हो रही है और ये अंतिम बैठक होगी, ये अंतिम बैठक होगी। और पिछली बैठक जो कि निराशाजनक रही थी स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, काफी निराशाजनक रही थी, हो सकता है कि ये वाला आप सभी के लिए अच्छा हो। और जिस प्रकार हम लोगों ने सोशल मीडिया पे आवाज उठाया है, सभी चैनल के माध्यम से आवाज उठाया है, चाहे फेसबुक हो, ट्विटर हो, इस सरकार को नाकाम सरकार के रूप में घोषित करने का प्रयास किया गया है, तो सरकार के पास भी ये फीडबैक जाता है। हो सकता है सरकार को समझ में आ जाए और इस अगली जो कैबिनेट है उसमें आप सभी के लिए झारखंड टेट का सिलेबस अप्रूव हो जाए और जेट के बारे में भी कुछ निर्णय हो जाए और Jssc cgl जो कि डिमांड है रद्द करने का, ये रद्द भी हो जाए। तो ये बड़ी बात नहीं है। एक कैबिनेट आपका कब होने वाला है उस पर हम लोग बात करेंगे। अगली कैबिनेट है आपका कब, और ये जो न्यूज दे रहा है आपका twenty twenty, twenty two scope news के माध्यम से, ट्वेंटी टू स्कोप न्यूज के माध्यम से अगली कैबिनेट कब होगी, चौदह अक्टूबर को। ब्रेकिंग न्यूज आप सभी के लिए, झारखंड सरकार, हेमंत सरकार की अगली कैबिनेट आपका कब है, चौदह अक्टूबर को। और चौदह अक्टूबर के कैबिनेट को आप समझिए ये फुल एंड फाइनल अंतिम कैबिनेट है। सरकार की तरफ से प्रयास है और एक कैबिनेट कर लिया जाए और जो छूटा बड़ा है, जो कि आप नाराज वर्ग है, उनको भी खुश कर लिया जाए। विशेषकर स्टूडेंट वर्ग काफी नाराज है, JTET वाले काफी नाराज हैं, जेट वाले काफी नाराज हैं, तो उन सभी को साधने का प्रयास अंतिम रूप से कराया जाएगा। और वो आपका कब है, फोर्टीन ऑफ अक्टूबर। तो देखिए, उम्मीद कीजिए इस कैबिनेट में ये सभी चीजें अच्छी हो जाए, सरकार उसको भरपाई करने का प्रयास करे और हमारा भी प्रयास रहेगा कि इस प्रकार की आवाज को हम लोग लगातार उठाते रहें ताकि सरकार पर प्रेशर बने, सरकार पर प्रेशर बने और वो जो कि ढुलमुल तरी रवैया अपना रही है JTET को लेकर या फिर जेट को लेकर या फिर Jssc cgl को लेकर, उन सभी पर सरकार ठोस रवैया अपनाए, ठोस निर्णय ले। तो कैबिनेट कब है, फोर्टीन ऑफ अक्टूबर। तो इसलिए चौदह अक्टूबर का हमें वेट करना होगा। और कब होगा मीटिंग इसके बारे में जान लें कि सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में चौदह अक्टूबर को, चौदह अक्टूबर को झारखंड कैबिनेट की बैठक होगी और यह प्रोजेक्ट भवन में दिन के 12 बजे होगी। पिछला हुआ था 4 बजे, ये दिन में ही लिया जा रहा है। इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है, अधिसूचना जारी हो गई है और इस बैठक में कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है। बड़े बड़े प्रस्ताव यहाँ पर तैयार है क्योंकि ये अंतिम है। लग रहा था कि पिछला बार ही अंतिम होगा, लेकिन सरकार को लगता है कि नहीं, आचार संहिता लगने के पहले और एक कैबिनेट हो जाएगा। देखिए अभी जैसे कि दुर्गा पूजा समाप्त होगा, यहाँ पे आचार संहिता लगनी तय है और चुनाव आयोग यहाँ पर चुनाव की घोषणा कर देगी। तो सरकार अगर चौदह अक्टूबर का प्रयास करती है कैबिनेट कर लें और कैबिनेट की अधिसूचना जारी भी हो गई है, तो यह अंतिम कैबिनेट निश्चित रूप से है। यह अंतिम रूप से ये कैबिनेट में जो प्रस्ताव आएंगे वो ऐसे प्रस्ताव आएंगे जो ये सरकार फिलहाल उसको कुछ नहीं कर पाएगी, लेकिन ये चुनावी फायदे के लिए ये कैबिनेट होगा। जहां पर हम लोग बात करेंगे विशेषकर JTET को लेकर, JTET को लेकर बात करेंगे कि ये जो चौदह अक्टूबर को कैबिनेट होने वाली है, इसके बाद मध्याह्न बारह बजे कैबिनेट की बैठक होगी। अगर JTET सिलेबस पर निर्णय लिया जाएगा तो क्या एग्जाम हो जाएगा? मेरा जो हट कहता है साथियों, मेरा जो एक कह सकते हैं ओपिनियन है, वो जरूरी नहीं कि सही हो, लेकिन मेरा ओपिनियन कहता है अगर चौदह अक्टूबर को सिलेबस भी जारी कर देती है ना, या अप्रूव भी कर लेती है, एग्जाम की संभावना बहुत कम लग रही है। एग्जाम की संभावना इसलिए है क्योंकि नवंबर में आपका इलेक्शन होगा, विधानसभा के इलेक्शन में जेट जैसा, JTET जैसा एग्जाम पूरे जो कि झारखंड में बहुत स्टूडेंट है, लाखों में स्टूडेंट है, उनको कंडक्ट करना बहुत मुश्किल होगा, तो इसीलिए मुश्किल है। एग्जाम्स अब इस सरकार के कार्यकाल में हो जाए, चुनाव के पहले हो जाए, ये मेरे हिसाब से 90% कह सकते हैं मुश्किल है। 90% ये कह सकते हैं कि नहीं होगा, ठीक है। लेकिन हाँ, प्रस्ताव को पारित किया जा सकता है, जो अभी थोड़ा डैमेज हुआ है उसको कंट्रोल किया जा सकता है, स्टूडेंट्स के भी छवि को थोड़ा अच्छा किया जा सकता है ताकि स्टूडेंट्स में आस जगे कि नहीं, स्टूडेंट में आस जगे कि नहीं सरकार काम कर रही है। लेकिन सरकार का मंशा अच्छा नहीं है इसमें, तो ये कहेंगे अगर आपको करना था, आप दो कैबिनेट पंद्रह दिन पहले से सत्ताईस सितंबर से स्टार्ट था, उस समय कर देते तो अभी तक सारा कुछ हो जाता, एग्जाम डेट भी डिक्लेयर होता और आप भी इक्कीस दिन, मिनिमम इक्कीस दिन होता है, आप एग्जाम इक्कीस दिन बाद ले सकते हैं सिलेबस के बाद, सिलेबस के बाद इक्कीस दिन मिल जाता, आप एग्जाम करा सकते थे, क्योंकि अभी तुरंत आप एग्जाम नहीं ले सकते, इक्कीस दिन वाला इसी में केस फंसेगा पहला। दूसरा, झारखंड में तब तक इलेक्शन भी स्टार्ट हो जाएगा, चुनाव प्रचार भी स्टार्ट हो जाएगा, उस दौर में एग्जाम लेना मुश्किल है, छोटा मोटा एग्जाम नहीं है, यहाँ पर लाखों बच्चों ने फॉर्म भरा है, तो इसीलिए इस एग्जाम को नहीं लिया जाएगा। देखिए पिछली बैठक में बहुत बड़े बड़े प्रस्ताव पर मोहर मोहर लगी थी, इक्यासी प्रस्ताव, इक्यासी प्रस्ताव पिछले बैठक में पास हुए थे। तो अब इस बैठक में भी प्रस्तावों की कमी नहीं रहेगी, लेकिन हमारा जो फोकस रहेगा कि JTET का सिलेबस हो जाए और जेट के बारे में कोई निर्णय हो जाए, असिस्टेंट प्रोफेसर वैकेंसी के बारे में कोई निर्णय हो जाए, और Jssc cgl के बारे में कोई नहीं, हमारा ध्यान बस उन पे रहेगा। आप सभी क्या चाहते हैं कमेंट में जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि आवाज है ना पहुंचे सरकार तक। सरकार सोशल मीडिया को देखती है ना, वहां से उनको ये आवाज मिले, फीडबैक मिले। स्टूडेंट्स की आवाज हम लोग, हम लोग क्या है, आपकी आवाज है। जितने भी टीचर हैं यूट्यूब पर, स्टूडेंट्स की आवाज को हम लोग उठाते हैं, यानी आपकी आवाज को उठाने का ये माध्यम है Exam Fighter No 1। आप इसको शेयर करेंगे, सर्कुलेट करेंगे तो सरकार तक ये बातें जाएगी। सरकार की मंशा अगर नहीं भी होगी ना, ये देखकर उनको लगेगा हाँ जरूर डालना चाहिए, और वो उसको प्रपोजल में डालेगी और JTET या JET या असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी या Jssc cgl पर काम बन सकता है। तो आपको ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना चाहिए ताकि सरकार तक ये आवाज पहुंचे। और सरकार से हाथ जोड़कर विनम्र विनती करना चाहेंगे, आप सर स्टूडेंट के बारे में कुछ सोचिए। जाते जाते अभी आपका कार्यकाल समाप्त हो रहा है और आप ये कर दीजिए, स्टूडेंट्स का भला होगा। अगर स्टूडेंट्स का भला होगा, स्टूडेंट्स खुश रहेंगे, आपका सरकार का भी भला होगा। आपका सरकार हो सकता है ये एक बड़ा डिसीजन के चलते कमबैक भी कर सकते हैं, है ना। ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है स्टूडेंट्स को अपने कर सकते हैं, अपने तरफ खींचने का, अपने तरफ अट्रैक्ट करने का, आपकी सरकार की तरफ आकर्षित करने का। तो इस अवसर को आप भी जाया ना करें। और आपसे करबद्ध प्रार्थना है, आप स्टूडेंट्स हित में अच्छा निर्णय लें। अंतिम कैबिनेट है, यही रिक्वेस्ट है सर। और सभी स्टूडेंट्स को कहना चाहूंगा, आप सोशल मीडिया के माध्यम से अभी 14 अक्टूबर के पहले आग लगा दें सोशल मीडिया पे। इतनी हर जगह यही मिलना चाहिए कि JTET syllabus, JTET syllabus, JET exam, JET exam, ये हैशटैग लगा के पूरा सर्कुलेट कर दिए सोशल मीडिया पे हर जगह, है ना। तो फिर सरकार के ध्यान में जाएगा और सरकार जरूर इस पर काम करेगी। लेकिन हाँ, एग्जाम्स की बात रही, एग्जाम पॉसिबल नहीं लग रहा है, एग्जाम नहीं हो पाएगा अभी, एग्जाम संभव नहीं है। परिस्थितियां ऐसी है कि अब इतने कम समय में सब कुछ संभव नहीं हो पाएगा। तो चलिए इस वीडियो में इतना है, मिलते हैं बहुत ही जल्द एक कह सकते हैं आगे के अपडेट्स को लेकर और JTET के क्लासेस को लेकर पुनः वीडियो में हम लोग मिलते रहेंगे और ये क्लासेस लगातार चलती रहेगी, क्लासेस बंद नहीं होगी, ठीक है। एग्जाम हो ना हो, हमारी तैयारी चलती रहनी चाहिए। चलिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत, जय Jharkhand.